मैच से कुछ घंटों पहले ही Chennai Super Kings को मिली तीन बड़ी खुशखबरी। जानेंगे पूरी खबर, चैनल को सब्सक्राइब करें। क्रिकेट से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। IPL 2022 में Chennai Super Kings का अगला मुकाबला Mumbai Indians के साथ होने वाला है। Chennai Super Kings को ये मुकाबला जीतना जरूरी है अगर Chennai Super Kings को प्लेऑफ में पहुंचने की अपनी थोड़ी बहुत उम्मीदों को जिंदा रखना है। Mumbai Indians के खिलाफ होने वाले मुकाबले से कुछ घंटे पहले ही Chennai Super Kings के लिए तीन बहुत ही अच्छी खबरें सामने निकल कर आ रही हैं। यहाँ पर पहली बड़ी अपडेट Ravindra Jadeja के रिप्लेसमेंट को लेकर के आ रही है। आपको बता दें Ravindra Jadeja बाकी बचे हुए सीजन से बाहर हो चुके हैं, लेकिन Ravindra Jadeja की जगह एक ऐसा खिलाड़ी है जो प्लेइंग 11 में शामिल हो सकता है। हम बात कर रहे हैं Prashant Solanki की। Prashant Solanki एक बेहतरीन युवा लेग ब्रेक गेंदबाज हैं जिन्हें अभी तक एक भी मुकाबला खेलने का मौका नहीं मिला है, लेकिन Mumbai Indians के खिलाफ Prashant Solanki डेब्यू कर सकते हैं। यहाँ पर दूसरी बड़ी अपडेट प्लेऑफ को लेकर के है। आपको बता दें Chennai Super Kings को अगर प्लेऑफ में पहुंचना है तो उसे बाकी बचे हुए तीनों ही मुकाबलों को बड़े अंतर से जीतना होगा। पॉइंट्स टेबल की बात करें तो कुछ ऐसी स्थिति बन रही है जहां पर ऐसा लग रहा है कि चौथे नंबर की टीम 14 अंकों के साथ क्वालिफाई करेगी। अगर ऐसा हुआ तो Chennai Super Kings के लिए इससे अच्छी खबर नहीं हो सकती। यहाँ पर तीसरी बड़ी अपडेट महेंद्र सिंह धोनी के प्रदर्शन को लेकर के आ रही है। आपको बता दें Chennai Super Kings ने Mumbai Indians के खिलाफ होने वाले मुकाबले से पहले अभ्यास मैच खेला था, जिसमें महेंद्र सिंह धोनी ने काफी अच्छी बल्लेबाजी की। निश्चित तौर पर मैच से पहले धोनी का फॉर्म में दिखना एक अच्छी खबर है। आपको क्या लगता है, क्या Chennai Super Kings Mumbai Indians को हरा पाएगी? आप अपनी राय नीचे कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें।